नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel में। दोस्तों, जो लोग मेरा चैनल पहली बार देख रहे हों और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरे अगले जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं मूली और उसके फायदे के बारे में। दोस्तों, मूली खाने के क्या फ़ायदे हैं, आज मैं उसके बारे में बात करूंगा, जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। इसलिए प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सलाद में मूली बहुत पसंद की जाती है। मूली के पराठे और सब्जी भी लोगों को काफ़ी पसंद है। अगर आप मूली को देखकर मुंह बनाते हैं तो आपको muli ke fayde जानना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, मूली खाने का पहला फ़ायदा है यह कैंसर के रिस्क को कम करती है। दोस्तों, मूली में phytochemicals और एंथोसाइनिन्स नामक तत्व पाए जाते हैं जो कैंसर के रिस्क को काफ़ी कम करते हैं। और दोस्तों, इसमें मौजूद विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है। और दोस्तों, मूली खाने का दूसरा फायदा है यह ब्लड प्रेशर को नियमित करने में काफ़ी मदद करती है। दोस्तों, मूली में एंटी हाइपरटेंसिव गुण पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में काफ़ी सहायक होता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में पोटेशियम भी होता है जो शरीर में सोडियम और पोटेशियम के अनुपात को बैलेंस करता है और ब्लड प्रेशर को बढ़ने नहीं देता। और दोस्तों, मूली खाने का तीसरा फायदा है यह डायबिटीज़ को भी नियंत्रित करती है। मूली में पर्याप्त मात्रा में फाइबर मौजूद होता है और वहीं इसमें मौजूद तत्व इंसुलिन को भी नियंत्रित करने का काम करता है। मूली से शुगर लेवल बढ़ता नहीं, इसलिए मूली जो है शुगर के पेशेंट को या डायबिटीज़ के पेशेंट को बहुत ही फायदेमंद है, तो इसका सेवन उन्हें ज़रूर करना चाहिए। और दोस्तों, इसका अगला फायदा है, चौथा फायदा, मूली जो है सर्दी खांसी के को नियंत्रित करती है। अगर आपको हमेशा सर्दी और खांसी की शिकायत बनी रहती है तो आपको अपने डाइट में मूली को ज़रूर शामिल करना चाहिए, क्योंकि मूली में एंटी कंजेस्टिव गुण पाए जाते हैं जो कफ को खत्म करने में काफ़ी मदद करते हैं। और दोस्तों, इसका पांचवा फायदा है, मूली खाने से किडनी स्वस्थ रहती है। दोस्तों, मूली में डाईयूरेटिक गुण पाया जाता है जो किडनी को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही अच्छा होता है और शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालने में काफ़ी कारगर होता है। तो दोस्तों, ये रहा वीडियो जिसपे मूली के फायदों को मैं इसमें आपको बताया हूँ और यदि आप मूली का सेवन करते हैं तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। मूली हर जगह आसानी से उपलब्ध हो जाती है और इसका दाम भी बहुत महंगा नहीं है, सस्ता में ही उपलब्ध हो जाता है, तो इसका सेवन करना चाहिए। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो आप इसको अपने दोस्तों में share कीजिए, इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। और दोस्तों, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे अगले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, यदि आपकी कोई समस्या हो या कोई प्रश्न करना हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में उसको ज़रूर लिखिए, मैं उसका उत्तर देने का पूरा प्रयास करूंगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।